तो इंडियन प्रीमिर लीग के सीजन 17 याने की टाटा आईपेल 2024 की तैयारी पूरी हो चुकिये पूरी हो चुकिये अब आईपेल 2024 22 मार्च से शुरू होने जा रहा है लेकिन सबी फैंस के मन में सबसे बड़ा सवाल कि आखिर आईपेल 2024 के सबी मैचेस कब कहां और कैसे देखें अपने टीवी चैनल पर या फिर मॉबाइल एप पर तो इस वीडियो में आपको पूरी विस्ता से बताने और देखाने वाने लेकिन आपको बदा रहे कि आईपेल 2024 के लिए इस स्टेडियम वेन्यूज भी बदल चुके हैं जहां इस बार आईपेल 2024 के सभी मैचे दस स्टेडियम में नहीं बलकि बारा स्टेडियम में बारा वेन्यूज पर खेले जाएंगे देली के अरप्रस की टीम अपने शुरुवाती मैचेस दिल्ली में नहीं खेलेगी बलकि कहीं और खेलेगी तो हैं पंजाब विकिंग्स की टीम भी अपने होम मैचेस अपने घर कि मैचे स्रिफ एक स्टेडियम में नहीं बले कि दो-दो स्टेडियम पर केलने वाली है तो क्या कुछ चेंजिस भी हैं वेनू को लेकर आगे पूरी विस्तार से बताएंगे साथ ही साथ आई पेल 2024 की टाइमिंग भी बदल चुकी है तो कौन सा मुकाबला कितने बज़े शु पर लाइब देख सकेंगे हिंदी इंग्लिस और अलग अलग भासाओं में क्यों टीवी चैनल्स की ब्रोड कास्टिंग राइट्स इस टाइज स्पोर्स के पास है तो इस टाइज स्पोर्स लाइफ लिकास करेगा तो यह अगर हम बात करें मुबाइल फून की तो अगर स्टेडियमा के पास है डिजिटल ब्रोड कास्टिंग राइट और जियो सिनिमा बिल्कुल फ्री में लाइफ टिलिकास करने वाला है तो यह तरी ब्रोड कास्टिंग डिटेल्स अब बात करें आईपल तुबहसाल चुबिस के सभी वेन्यूज और स्टेडियम के बारे में डेली करों जेटली स्टेडियम में नहीं खेलेगी बलकि वाईजाक में खेलने वाली है विसाखा प्रत्नम के राजे सेकरा रेड़ी के रिकलिस स्टेडियम में वो इसलिए क्योंकि डेली करों जेटली स्टेडियम में डबलो पील के काफी मैचेस होस्ट हुए है बैक टु तो सेतना है यह बिंदरा सिंग इंटरनेशनल स्टेडियम है जिसे मौलानपुर के रिकिरिस्टेडियम के नाम से जाना जाता है तो है दूसरा है इनका होम गराउंड है वो है देली के रूम जेटली स्टेडियम पंजाब के के स्टेडियम है जबकि कौकत्πα नाइ टार्टेस का होम गिराउंट आईपिल 2064 में कोलकत्ता का इडन गार्डेसे स्टेडीयम है, जबकि राजेतान स्वाइस की टीम का होम गिराउंड जाइपूर का सुएमान सिंग है, जबकि गुज़ात टैर्डेंश का होम किराउंड आहं Central स्टेडीयम जबकि रुइल चलंगेश बेंगलूर का हॉम गराउंड स्टेडियम, बेंगलूरू के एम चन्ना स्वामी स्टेडियम है, जबकि सालम्जाजास हैदराबाद का हॉम गराउंड वह है идराबाद का राजियोगादी इंटरनेशनल स्टेडियम, जबकि लखनोंस उपर जेन्र का Home Ground IPL 2024 में लखनों का एकाना किरिकट स्टेडियम ही है तो वहीं Mumbai Indians का Home Ground IPL 2024 में Mumbai का One Cup Day स्टेडियम है तो यह रहे सभी 12 स्टेडियम और सभी 10 टीमों के Home Ground अब अगर हम बात करें IPL 2024 के टाइमिंग तो उससे पहले अगर आप भी डेली IPL और किरिकेट की वर्ल में सबसे फास सबसे पहले हर एक न्यूदन अपडेट्स और वीडियो जबकि डेली डेली ड्रीम 11 फेंटेटर टीम बिलो किलो फिरी में मुफ में पाना चाहते हैं तो भी फटाइफाट हमारी टेलिग्राम चैनल को सबसे पहले तो टेलिग्राम चैनल का लिंक वीडियो की डिस्क्रीप्स और कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया है लिंक पर किलिक करिए और हमारी टेलिग्राम फेमिली का इस सब बनिये अब बढ़ते हैं वीडियो के और तो बात करते हैं IPL 2024 की टाइमिंग के बारे में पहले में इसकी ही टाइमिंग अलग है इसके लावा IPL 2024 के सभी मुकाबलों की टाइमिंग बिल्कुल से में पिछले साल की तरह जिस दिन एक मेंच खिला जाएगा वो मुकाबला सामको 7.30 बज़े सुरू होगा यानि के 7.30 पिम से जिस दिन दो मुकाबले खिले जाएंगे तो दिन का मुकाबला 3.30 बज़े से यानि के 3.30 पिम से शुरू होगा दो पहर में और दिन का दूसरा मुकाबला अपने समय अनुसाल सामको 7.30 बज़े से यानि के 7.30 पिम से तो यह दिन आई पिल 24 की लाइव टेली कास्ट है वेनों और टाइमिंग की सबी डिटेल्स उमेद करता हूं कि वीडियो चले क्योंगे अगर अच्छे प्लेस लाइक करें शेल करें